पाकिस्तान और सिलंका में वंडे फॉर्मेट के रूप में खेले जाने वाले एसिया कब दोज़ाइश के लिए पाकिस्तान ने अपनी टीम का एलान करे डाला है बाबा राजम की कप्तानी में पाकिस्तान की टीम एसिया कप के मैदान में उतरेगी जिसमें बाबा राजम सहिब कुल 17 खिलाडियों को सामिल किया गया है एसिया कप 2023 में भारत और पाकिस्तान के बीच महा मुकाबला 2 सितंबर को सिल्लंका में खेला जाना है जबकि इस टूर्ना मेंट की शुरुवाद 30 अगस्त को होगी और फाइनल मुकाबला 17 सितंबर को खेला जाएगा एशिया कब 2013 से पहले पाकिस्तान की यही टीम सिल्लंका में अफगानिस्तान के खिलाब 3 वंडे मैचों की सिरीज भी खेलेगी एशिया कब 2013 इस पर वंडे फॉर्मेट में हाइब्रीड मॉडल के अधार पर खेला जाएगा जिसके तहट 4 मैच पाकिस्तान में तो बाकी मैच सिल्लंका में खेले जाएंगे बाबर आजम की कप्तानी वाली पाकिस्तान की टीम 30 अगस्त से मुल्तान में नेपाल की खिलाब मैच से अगाज करेगी बाबर आजम की टीम में तेज गेंदबाज साहिं सा अफरीदी, नसीम सा, हरीश रौप और मुहम्मद वसीम जूनियर के रूप में जहां धाकट तेज गेंदबाज नजर आ रहे हैं वहीं बल्लेबाजी में भी पाकिस्तान की टीम में इमामुलहक, बाबर आजम, सल्मान अली आगा, मुहम्मद रिजवान और मुहम्मद हारिश के होने से काफी संतुलित नजर आ रही है इस्पिन विभाग की जिम्मेदारी सादाप खान के कंधों पर होगी, चलिए एक बर पाकिस्तान की पूरी टीम पर नजर डाल लेते हैं दोस्तों आपको पाकिस्तान की टीम कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आये हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद